गेहूँ की कीमतों को कंट्रोल करने और सप्लाई बढ़ाने को ध्यान में रखते हुए सरकार गेहूँ पर आयात शुल्क को कम करने की तैयारी में है। सरकार इनबाउंड शिपमेंट पर शुल्क कम करके और साथ ही अनाज पर स्टॉक सीमा लगाकर गेहूँ का आयात फिर से शुरू करने की तैयारी में है। साथ ही सरकार खुले बाजार संचालन बिक्री शुरू करने की योजना बना रही है। लाइवमिंट की खबर के मुताबिक भारत में छह साल पहले गेहूँ के आयात पर 44 परसेंट शुल्क लगाया गया था। दुनिया भर में दूसरे सबसे बड़े गेहूँ उत्पादक भारत में इससे प्रभावी रूप से अनाज की शिपमेंट रुक गई थी। मिली जानकारी के मुताबिक कारोबारी सरकार से आयात नियमों में ढील देने के लिए कह रहे हैं ताकि वे ऐसे समय में आयात दोबारा से शुरू कर सकें जब रूसी उत्पादन में अधिकता के चलते अंतर्राष्ट्रीय कीमतें कम हैं। अधिकारियों का कहना है कि यह मामला किसानों के लिए संवेदनशील है और किसी भी शुल्क में कटौती को ध्यान में रखना होगा। मिली जानकारी के मुताबिक अगर भारत आयात करता है तो यह तीन से चार मिलियन टन से ज़्यादा होने की संभावना नहीं है। सरकार का अनुमान है कि 2024 से 25 सीजन में गेहूँ का उत्पादन पिछले साल के बराबर 112.9 मिलियन टन होगा। वहीं मिली जानकारी के मुताबिक अधिकारियों का कहना है कि अगर शुल्क में कटौती की जाती है, जिससे निजी गेहूँ आयात की अनुमति मिलती है, तो अंतर्राष्ट्रीय गेहूँ 1 जुलाई से सभी प्रमुख दक्षिण भारतीय बंदरगाहों के जरिए भारत पहुँचने की संभावना है। मौजूदा समय में केरल के कोच्चि बंदरगाह और तमिलनाडु के तूतीकोरिन बंदरगाह पर गेहूँ की उतराई कीमत 280 से 290 डॉलर प्रति टन है। बंदरगाह हैंडलिंग और पैकेजिंग लागत 1500 रुपये है। अगर 44 परसेंट शुल्क को खत्म कर दिया जाता है तो प्रभावी मूल्य लगभग पच्चीस हजार रुपये से छब्बीस हजार रुपये प्रति टन होगा। यह बदलाव 2023 जून की मुद्रा मूल्य के मुताबिक है। हाजिर कारोबारियों के मुताबिक प्रमुख मंडियों में गेहूँ की घरेलू कीमत टू सिक्स, नौ सौ अस्सी, सत्ताईस, एक सौ प्रति टन और गेहूँ का न्यूनतम समर्थन मूल्य दो हजार दो सौ पचहत्तर रुपये प्रति टन है। उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक रविवार को मुख्य अनाज का अखिल भारतीय औसत मूल्य इकतीस रुपये प्रति किलोग्राम था, जो पिछले साल की तुलना में 6.4 परसेंट अधिक है और थोक मूल्य सत्ताईस हजार सात सौ बीस रुपये प्रति टन था, जो पिछले साल की तुलना में 6.6 परसेंट अधिक है। Bureau report, Market Times TV.